नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम एक नए टॉपिक पे बात करेंगे जो कि है जब आप Abroad Job करने के लिए जाते हैं तो जो medical होते हैं, पहले जो Visa के लिए medical होते हैं, उस medical में क्या-क्या test होता है। क्योंकि काफ़ी सारा भाई पूछते हैं कि सर हमें ये प्रॉब्लम से क्या हम बाहर जा पाएंगे कि नहीं जा पाएंगे, क्या हमें ये प्रॉब्लम है, हमें ट्रीटमेंट करने के बाद जा पाएंगे। तो आज इस बेसिकली आज इस टॉपिक पे पूरे खुल के बात करेंगे एंड फुल, पूरा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा क्या-क्या बाहर जाने के लिए मेजर test होते हैं एंड क्या-क्या अगर प्रॉब्लम है, अगर आपके पास वो डिजीज़ है या बीमारी है तो आप नहीं जा सकते हैं, अगर, अगर है भी तो क्या करने से आप जा सकते हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। क्योंकि काफ़ी सारे भाई इसमें क्वेरीज करते हैं, काफ़ी सारा बहुत एजेंट्स भी होते हैं। अगर आप बीमारी होने के कारण medical आपको इस प्रॉब्लम अगर निकलता है medical के बाद, तो काफ़ी सारे एजेंट बोलते हैं मैं आपका काम कर दूंगा, आप मुझे पैसा दे दो, मैं आपको भेज दूंगा। तो आप लोग भी पैसा दे देते हो, आप वहाँ पे जाके अगर फॉरेन जाके वहाँ पे अनफिट होते हो, वापस घर आते हो, आपके पैसा भी बर्बाद होता है, आपका टाइम भी बर्बाद होता है। तो इसके बारे में आज पूरा डिटेल्स में बात करूंगा आपके साथ दोस्तों। video को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि काफ़ी सारे भाई क्या करते हैं video को एक दो मिनट देख लिए, बाद में फिर जो चीज़ मैं डिस्कशन करता हूँ video में उसी चीज़ को कमेंट में पूछते हैं। जैसे कि हालांकि एक रिसेंट एक video बनाया था जॉब कतर के बारे में, जो कि मैं बोला था पूरा फ्री जॉब है वो, कि डायरेक्ट कंपनी के साइट में आप लोग साइन करके आप लोग वहां पे अपलोड कर सकते हैं अपना सीवी, आपका डॉक्यूमेंट्स। तो काफ़ी सारा भाई पूछते हैं सर इसमें फीस क्या है, कैसे अप्लाई करें। हालांकि आप लोग video लास्ट तक जरूर देखिए तो आपकी पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकता है। अगर video को आप आधा देखोगे तो आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं। मैं बादल स्वागत करता हूं आपको kaniska hrd channel पे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब हम जानते हैं जब हम Abroad Job के लिए जाते हैं तो हमें क्या test करवाना पड़ता है, या Visa medical जो होता है उसमें क्या-क्या test होता है, चाहे वो QVC medical क्यों ना हो, चाहे वो Gamca medical क्यों ना हो, चाहे वो प्री या नॉर्मल medical क्यों ना हो। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ब्लड टेस्ट के ऊपर। ब्लड टेस्ट में दोस्तों बहुत सारा test होता है, जैसे कि ब्लड में इन्फेक्शन है कि नहीं वो देखा जाता है, किडनी फंक्शंस देखा जाता है ब्लड में। तो अगर आप में से वो डिजीज बीमारी है, किसी, किसी ब्लड इन्फेक्शन आप में है, कोई तरह का सा बीमारी है, चाहे वो किडनी का बीमारी क्यों ना हो, चाहे वो किडनी, अ, आपका काम सही से नहीं कर रहा हो, अगर वो डिजीज़ आपसे निकलता है तो आप लोग Abroad नहीं जा सकते हो, आपको medical unfit declare किया जाएगा। हालांकि अगर ये चीज़ क्योरेबल है, आप बाद में क्या कर सकते हो, उस मेडिकेशन में रह के आप क्लियर करके बाद में जा सकते हो। पर ऑन टाइम अगर medical के टाइम ये सब निकलता है, medical unfit हो, तो अगर एजेंट बोलता है नहीं मैं आपको भेज दूंगा कैसे भी करके, आप यहाँ से जाओगे, वहाँ पे अगर medical होगा तो वहाँ पे भी अनफिट होगा, आप बाद में यहाँ पे भी वापस आना पड़ेगा, आपकी पैसा भी गवाओगे। तो दोस्तों उसके बाद आता है एक्सरे। हम, हमारा चेस्ट एक्सरे होता है जब हम बाहर जाते हैं, नॉर्मल medical में भी होता है, प्री medical में भी होता है, और Gamca QVC में भी एक्सरे होता है। एक्सरे कॉमन है, सब में होता है। एक्सरे में कॉमन चीज़ जो निकल के आता है, काफ़ी सारा भाई ज़्यादा जो स्मोक करते हैं, जिनके, जिनके अंदर पुराना कफ है, तो एक, अ, हमारे चेस्ट में एक, अ, स्पॉट आता है, उसको फिब्रोसिस भी बोला जाता है। तो देखिए इस स्पॉट का जो रीज़न है, बहुत सारा मेजर रीज़न भी हो सकता है, माइनर रीज़न भी हो सकता है। माइनर रीज़न क्या, हम अगर ज़्यादा कोई भाई स्मोक करता है या कोई उसमें पुराना कब्ज है, कफ है, तो वो स्पॉट आता है हमारा फिब्रोसिस जो लंग्स में वो स्पॉट आता है, जिसके लिए medical unfit किया जाता है। हालांकि एजेंट्स अगर बोलता है नहीं इसको मैं इग्नोर करके दूसरा जगह पे फिट करवा के आपको मैं भेज दूंगा, तो मत करिए, आप वहाँ पे भी पकड़ा जाओगे। जब दुबई जाओगे या कहीं पे भी कंट्री जाओ, वहाँ पे चेस्ट एक्सरे होगा, वहाँ पे भी पकड़ा जाओगे, पेनल्टी देके वापस आना पड़ेगा आपको।
तो दोस्तों ये जो बीमारी है फिब्रोसिस है, चाहे वो कफ के लिए हो या स्मोक के लिए हो, तो ये क्यूरेबल है। आपको अगर कोई एजेंट बोलता है नहीं भाई दो चार दिन आप या दस दिन आप कफ सिरप पी लो आपका ठीक हो जाएगा, ये ऐसे मत करिए। डॉक्टर के परामर्श से आप मेडिसिन मेडिकेशन करिए, क्या डॉक्टर बोलते हैं उसी हिसाब से काम करिए। हालांकि ये क्यूरेबल है, आप क्योर करने के बाद फिर से एक्सरे करिए, अगर एक्सरे में फिट आता है देन आप जा सकते हैं। कि अगर माइनर मेजर की बात करें, एक्सरे का मेजर रीजन की बात करें, जैसे चेस्ट में हमारा कफ होने के बाद टीबी, किसी को टीबी है तो चेस्ट एक्सरे में वो आता है, वो वो माइनर बीमारी नहीं है, टीबी बहुत डेंजरस बीमारी है, इसके लिए टाइम लगता है, ये क्योर होने के लिए छः महीने एक साल लगता है। तो अगर कोई बोलता है कि नहीं आप चले जाओ, आप मत जाइए, मेरे बात मानिए, ऐसे आप वहाँ पे भी पकड़ा जाओगे, इमीडिएटली आपको टर्मिनेट किया जाएगा वहाँ से, तो ऐसे मत कीजिए। तो ये तो हो गया चेस्ट एक्सरे की। उसके बाद भी हमारा टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है। जैसे अगर आपसे यूटीआई निकलता है, UTI means urinary tract infection, urine infection जैसे हम बोलते हैं, अगर वो आपकी यूरिन में आता है तो अभी फिर भी आपको medical unfit किया जाएगा फॉर the certain period, क्योंकि यूटीआई इतना मेजर बीमारी नहीं है, वो दो आठ दस दिन मेडिसिन आप ले, जब लेते हो, प्रॉपरली मेडिसिन लेते हो, प्रॉपरली पानी वगैरह पीते हो तो वो क्योरेबल है, बहुत जल्दी क्योर हो जाता है urinary tract infection. But the certain period certain period तक आपको अनफिट किया जाता है। उसके बाद फिर से अगर आप ठीक ठाक हो जाओ, उसके बाद फिर से मेडिकल करके आप Abroad जा सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो आता है वो है हार्ट। अगर हार्ट की कोई बीमारी है आपको, सपोज पहले कोई हार्ट स्ट्रोक हो गया, कोई भी हार्ट की बीमारी हो अगर आप में है तो आप medical unfit हो, आप नहीं जा सकते हो बाहर। उसके बाद आता है बीपी। बहुत सारे भाई पूछते हैं बीपी के ऊपर, क्योंकि सर हमें बीपी हाई है, क्या हम बाहर जा सकते हैं? दोस्तों बीपी मैं कहूँगा बहुत कॉमन बीमारी है, देखा जाए तो बहुत मेजर है, देखा जाए तो बहुत माइनर है। अगर आपको हाई बीपी है, बहुत दिनों से है, वो कंट्रोल में नहीं हो रहा है, मेडिसिन लेने के बाद भी आपकी कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो आपको टाइम है, आपकी किसी डॉक्टर को, अच्छे डॉक्टर को दिखाए। मेडिकल जब Visa medical करते हो, अगर बीपी हाई होता है, अगर 10-12 दिन मेडिकल मेडिसिन लेने के बाद वो कंट्रोल नहीं आता है, तो आपकी बेटर होगा किसी अच्छे डॉक्टर के ऐसे डॉक्टर के पास जाइए, उसको अच्छे से इलाज कीजिए, या जो भी खान पान का चीज़ है उसमें कंट्रोल में लाइए। बीपी आ जाएगा अगर कंट्रोल से तभी आप जा पाओगे। अगर कंटिन्यूसली हाई बीपी आपका रहता है Medical test के दौरान तो अभी आपको अनफिट डिक्लेयर किया जाएगा। बहुत सारा एजेंट्स बोलते हैं BP is normal, BP normal नहीं है। अगर आपको हाई बीपी है तो कभी भी आपको बाहर नहीं भेज सकते हैं, कभी भी आपको मेडिकल फिट सर्टिफिकेट नहीं देगा कोई। ये बात ध्यान से रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। उसके बाद आपका टेस्ट क्या होता है, आपकी हार्निया। अगर आपकी हार्निया की बीमारी है, अगर मेडिकल के दौरान आपका हार्निया निकलता है तभी भी आप अनफिट किया जाओगे। उसके बाद आता है पाइल्स टेस्ट। यस दोस्तों, जैसे उसको पाइल्स अगर किसी को है, अगर मेडिकल, ये Gamca medical में टेस्ट किया जाता है, हालांकि नॉर्मल मेडिकल में पाइल्स वगैरह नहीं टेस्ट किया जाता है। जब गमका QVC के लिए आप जाओगे तो वहाँ से पाइल्स टेस्ट देखा जाता है। अगर आपके पाइल्स निकलता है या वो बीमारी आपको है तभी आप नहीं जा सकते हो। ये बहुत, हालांकि क्योरेबल है, पाइल्स भी क्योरेबल है। आप डॉक्टर के पास जाइए, मेडिकेशन पर रहिए, कुछ दिनों के बाद अगर क्लियर हो जाता है then आप अप्लाई करिए, फिर से आप Visa medical करिए, उसके बाद आप ट्रैवल कर सकते हो। नेक्स्ट जो चीज़ है दोस्तों, जो टेस्ट होता है, जो इन्फेक्टेड, अगर सपोज कुछ आपको कोई इन्फेक्टेड डिजीज है, infected disease for the sense सपोज अभी जैसे चल रहा है कोरोना, कोरोना एक इन्फेक्टेड बीमारी है। अगर आप किसी पर्सन से कांटेक्ट में, आपको अगर पॉजिटिव कोरोना हो, अगर किसी पर्सन से कांटेक्ट में आओगे तो उस पर्सन से भी इन्फेक्टेड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से बीमारी अगर हो, जैसे कि कोरोना हो गया, जैसे कि टीबी हो गया, एक इन्फेक्टेड डिजीज है, आप दूसरों को इन्फेक्टेड कर सकते हो। इससे आपके आसपास जो संस्पर्श में आएगा आपके, वो, वो लोग इन्फेक्टेड हो सकते हैं। अगर इस तरीके से कोई डिजीज है तो आप medical unfit हो गए, आप कहीं भी, कभी भी बाहर नहीं जा सकते हो। अगर ये सब चीज़ है तो इग्नोर मत कीजिए। अगर कोई मेडिकल सेंटर पर आप जाते हो, जैसे कि आप नॉर्मल प्राइमरी मेडिकल करते हो या प्री मेडिकल करते हो, कोई अगर टेस्ट करता है, ये सब चीज़ नहीं टेस्ट करता, आप में आपको पता है पहले से आप में ये चीज़ है, तो इग्नोर मत कीजिए। वो आगे जाके भी आपको पकड़ में आएगा। जब आप फॉरेन जाओगे वहाँ पे भी टेस्ट करोगे, आप पकड़ में आ जाओगे। तो आप खामोखा अपनी पैसा बर्बाद मत कीजिए इस चीज़ में। अगर आपको पता है तो आप किसी मेडिकेशन में रहिए डॉक्टर के, तो डॉक्टर के पास जाइए, उसका इलाज कीजिए, इग्नोर मत कीजिए इस चीज़ का। उसके बाद जो दोस्तों आता है और एक स्किन टेस्ट जो होता है, स्किन की कोई बीमारी अगर आपको हो, ये हालांकि कुछ केसेस में, मेजर केसेस में देखा जा सकते हैं, कुछ माइनर केसेस में आप भी जा सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे कि आपको कोई स्किन की बीमारी हो, जैसे कि आप स्किन की एक बीमारी होता है, जैसे इन्फेक्शन होता है, जैसे हर्पीज होता है, स्किन के एक्जिमा होता है, ये सब क्या होता है, ये सब इन्फेक्टेड, ये सब, ये जो स्किन डिजीज है वो दूसरों को इन्फेक्ट कर सकता है। तो अगर ये सब चीज़ आप में है, फंगल इन्फेक्शन इतना ध्यान नहीं दिया जाता, फंगल इन्फेक्शन एक कैटेगरी को फंगल जो इन्फेक्शन होता है, एक टाइप का इन्फेक्शन होता है फंगल, उसको ये चीज़ में काउंट नहीं किया जाता, इन्फेक्टेड नहीं होता इतना फंगस। फंगल इन्फेक्शन अगर स्किन में थोड़ा बहुत है तो वो अनफिट नहीं होगे। अगर आपके स्किन पे एक्जिमा है, हर्पीज है, तो आप इन्फेक्टेड, आप इन्फेक्टेड माना जाता है या आपको अनफिट किया जाता है। दूसरे आपको कभी भी बाहर वो लोग नहीं भेजेंगे, या आपको कभी अगर वहां पे जाओगे भी तो फिर वापस आओगे आप। दूसरे एक स्किन टाइप का इन्फेक्शन है, जैसे कि हमारा स्किन में थोड़ा बहुत रेड रेड कलर का रैशेस हो जाता है, किसी किसी लोग में है वो इन्फेक्शन होता है, जैसे कि हमारा शरीर का जो हेयर है, जो बाल है, वो निकल जाता है, वो इन्फेक्शन एटलीस्ट वो वन टाइप का एक स्किन इन्फेक्शन होता है। अगर इसमें आपको वो बीमारी है, वो इतना मेजर बीमारी नहीं उसको लिया जाता क्योंकि वो कॉमनली होता है, जो पॉल्यूशन, पॉल्यूटेड एरिया में अगर कुछ आप रहते हो, कुछ दिन रहने के बाद वो सब होता है, वो नॉर्मल, और डॉक्टर के परामर्श से अगर मेडिकेशन लोगे आप जा सकते हैं। लेकिन कुछ केसेस में उसको कंप्रोमाइज नहीं किया जा सकता, जैसे कि कोई सेल्स का जॉब हो गया, जैसे कि आपकी होटल लाइन, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर्स हो गया, तो वो सब चीज़ में वो कंसिडर नहीं करते। किसी का अगर स्किन या हेयर का कुछ प्रॉब्लम है, डर्मेटोलॉजिस्ट के पास वो पहले भेजेंगे, अगर ट्रीटमेंट होते हो आप वहाँ पे जाओ, अगर वो क्लियर होता है देन आओ, वरना आपको नहीं एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि वो फूड रिलेटेड चीज़ होता है। आपको पता है फॉरेन कंट्री में फूड को लेकर बहुत हाइजीनिक मेंटेन वहाँ पे किया जाता है। अगर कोई शरीर में अगर बाल बाल आपका झड़ता है या गिरता है तो वो सब चीज़ को वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं, उसको अनफिट ही कर देते हैं। अगर लेबर कैटेगरी के जॉब हो, जैसे कि ब्लू कलर कैटेगरी के जॉब हो, कोई क्लीनर्स हो, कोई हेल्पर्स हो, तो वो सब चीज़ में इतना कंसिडर इसको नहीं किया जाता इस कैटेगरी स्किन इन्फेक्शन को। हालांकि अगर एक्जिमा वगैरह है, हर्पीज वगैरह है, उसको वो स्ट्रिक्टली एक्सेप्ट नहीं करते हैं वो सब चीज़ को। उसके बाद जो टेस्ट होता है वो होता है आई साइट। अगर आपकी आई साइट अगर बहुत ही लो है, मतलब आपको पूरा दिखाई नहीं देता है, बहुत ही जैसे लो माना जाता है, अगर इसमें है तो आपको Abroad नहीं जॉब मिल सकता, मतलब अब अब Visa medical में जब करते हो तो अनफिट किया जाता है। अगर सुनने में आपको दिक्कत आ रहा है जब बहुत ज़्यादा, आप उस, उसको पहले जाके इलाज करवाइए। अगर हालांकि वो लॉन्ग टर्म इलाज होता है, उसके बाद ही आप जा सकते हो। अगर ठीक ठाक आपकी कंडीशंस आ गया तभी जा सकते हो। अगर रिसेंट आप जब medical करते हो ये सब चीज़ आपको बहुत प्रॉब्लम है तो आपको वो भी अनफिट डिक्लेयर किया जाता है। तो दोस्तों उसके बाद आता है जैसे हम दिव्यांग मानते हैं जिसको, जिस बॉर्न होते हैं वहाँ से अगर किसी को प्रॉब्लम है तो भी उनको बाहर चांसेस नहीं मिलता Abroad में जॉब करने के लिए। हालांकि उसके अगर कोई किसी का एक्सीडेंट से अगर किसी उंगली कट गया होगा, वो भी हालांकि वो फिजिकल हैंडीकैप में जाते हैं, किसी का उंगली एक नहीं है, तो कुछ केसेस में कंसिडर किया जाता है। जैसे कि तो अगर व्हाइट कलर कैटेगरी के जॉब वो कंपनी अगर कंसिडर करेगा किस टाइप का काम है, जॉब डिस्क्रिप्शन के ऊपर डिपेंड कर सकता है, वो जा सकते हैं कि नहीं जा सकते। अगर लेबर का काम है तो सब चीज़ कंसिडर नहीं करते अगर किसी की उंगली नहीं है। तो दोस्तों ये सब था जो मैं आपको बताया, जो कि आप जब Abroad Visa medical के लिए आप जब जाते हो तो ये सब सारा चीज़ टेस्ट किया जाता है। अगर आप में से ये बीमारी है तो मैं आपको यही बोलूँगा, जाइए पहले जाइए किसी डॉक्टर के पास जाइए, पहले इलाज कीजिए, उसके बाद अगर ठीक medical फिर से करिए, अगर फिट आते हैं then जाइए। अगर कोई आपको बोलता है भाई ये छोटा मोटा चीज़ है, को कोई टेंशन नहीं है, दिक्कत नहीं है, मेरे को पैसा दो मैं आपका Visa लगा दूंगा, वो गलत चीज़ है। अगर Visa लगवा भी देता है कहीं से अरेंज करके डुप्लीकेट Medical फिट रिपोर्ट लेके अगर अरेंज भी करता है, आप अब वहाँ पे जाओगे, गल्फ कंट्री में हो किसी भी कंट्री में जाओगे, वहाँ से फिर से आपको medical होता है। जब आपकी आईडी कार्ड बनता है वहाँ से फिर आपको medical किया जाता है। Visa स्टैंपिंग होने के, Visa स्टैंपिंग करने से पहले कंपनी आपका medical करते हैं, वहाँ पे आप पकड़ में आ सकते हो, पकड़ में हंड्रेड परसेंट आप आओगे और वहाँ से आप पेनल्टी भर के फिर वापस आओगे इंडिया या अपनी होम कंट्री जहाँ से भी आप हो, चाहे बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल से जहाँ से भी हो, वापस आ सकते हो। तो दोस्तों मैं आपका यही सजेशन दूंगा, अगर किसी बीमारी आपको निकलता है या बीमारी है, पहले डॉक्टर के पास जाइए, आप ट्रीटमेंट अच्छे से कीजिए, अगर आप फिट हो जाओ तभी जाकर अप्लाई कीजिए, आप बाहर जाइए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।